गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप सभी के सभी? सब बढ़िया, सब राजी खुशी? क्या चल रहा है? नाश्ता वगैरह कर लिया होगा? खैर मैंने नहीं किया, मैं तो अभी तक यहाँ पर। Good morning, good morning, good morning. मैं अभी आप सभी का यहाँ पर वेट ही कर रहा था कि ये वाला सेशन फिर लेकर फिर घर जाएंगे, फिर नाश्ता वगैरह करेंगे। आप सभी ठीक हैं? इसके पास स्ट्रीमिंग चेक कर लेता हूँ मैं। जी हाँ, कैसे हैं आप सभी? तो अभी ये करंट अफेयर का क्विज, जिसके अंदर में हम क्या करते हैं, दस क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं, जिसके अंदर में आठ क्वेश्चन करंट अफेयर के रहेंगे, दो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के रहते हैं। और आप सभी ने इतने ज़्यादा कमेंट कर दिए अभी, तो प्लान कर लिया है कल जुलाई के अंदर में, मतलब कल सुबह ग्यारह बजे रेडी हो जाइएगा सभी। जुलाई के करंट अफेयर्स का हम क्या करेंगे, जो भी एमसीक्यू था हमारे, जितने भी एमसीक्यू थे, क्विज जो थे, उसकी हम क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे एक ही क्लास के अंदर में। कोशिश ये करूंगा कि दो सौ के आसपास में क्वेश्चन हो जाए सारे के सारे, तो उनको हम क्या करेंगे कल एक तरीके से जुलाई के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हैं सारे के सारे कर लेंगे। तो कल ग्यारह बजे सुबह, ठीक है, कल ग्यारह बजे। और मेरे प्यारे दोस्तों, ये चीज़ मैं आपको कई बार ये चीज़ समझा चुका हूँ कि यूपीएससी का LIVE Foundation Batch, ये तीसरा बैच है और ये आपके लिए अवेलेबल है तीसरा बैच, और इसके अंदर में आप सभी जुड़िए। तो इसकी शाम को छः बजे क्लास हुआ करेगी, एक अगस्त से क्लासेस शुरू होने, यानी कि परसों से इसकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। और आप सभी के सभी इसमें जुड़िए फटाफट से। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, जीएस Prelims और मेंस के लिए मिल रहा है, सी सेट मिल रहा है, क्रैश कोर्स मिल रहा है, Prelims के लिए पूरी की पूरी Test Series मिल रही है, हैंड रिटन नोट्स मिल रहे हैं, वैल्यू एडिट मटीरियल मिल रहा है। आप अगर ये सब चीज़ें बाहर कहीं भी लेने जाओगे, मेंटोरशिप मिल रही है, तो ऑलमोस्ट दो लाख रुपए के आसपास आपको फीस पे करनी पड़ेगी। यहाँ पर आपको अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपका पूरा कोर्स मिल जाएगा P R T live code use करके। चलिए फटाफट से, ठीक है। तो ये टेलीग्राम आईडी है, यहाँ पर इसको क्या करिएगा, यहाँ पर जुड़ जाइए, यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। इंस्टाग्राम और ट्विटर ये दोनों की जगह भी आप वहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर जुड़ जाइए सभी के सभी। इंस्टाग्राम पर मैं कुछ कुछ इंसाइट शेयर करता रहता हूँ, एक प्लान कर रहा हूँ, बाकी देखते हैं क्या होता है कि मैं डेली आपसे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इंस्टाग्राम पर भी शेयर करूँ। अगर आप सभी के सभी करें तो जुड़ सकते हैं, ठीक है, ठीक है, तो उसमें जुड़िएगा। ये आपके ऊपर है दोस्त कि आप हिंदू न्यूज़पेपर पढ़ना चाहते हैं, इंडियन एक्सप्रेस, दोनों में से किसी भी एक को पढ़िए। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, निम्नलिखित कथन पर विचार करें। Directorate of Enforcement is a specialised financial investigation agency under the Department of Revenue, Ministry of Home Affairs. दूसरा, the establishment of CBI was recommended by Santhanam committee. दो अलग अलग टॉपिक को मैंने मिक्स करके क्वेश्चन बनाया है, ठीक है। आ, संदीप जी, दरअसल मैंने, मेरे को अलग उसका कहीं स्लॉट नहीं मिल पा रहा और कोई उसके अलावा, क्योंकि ठीक है। चलिए बताइए फटाफट।
ठीक है, ठीक है, चलिए फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए सभी के सभी। Which of the following statement is are correct, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है बताइए सभी के सभी। हाँ मयूर जी मैं हाँ, ज़रूर देखता हूँ इंस्टाग्राम को पक्का। मनीष कह रहे हैं बोथ, कोई कह रहे हैं डी, कोई कह रहे हैं बी, कोई कह रहे हैं सी, कोई कह रहे हैं बी। इसका मतलब क्वेश्चंस हमें डिफिकल्टी है। डी कई लोग कह रहे हैं, बहुत बढ़िया, वाह भाई वाह, मज़ा आ गया। इसका मतलब क्वेश्चंस मज़ेदार है ये क्वेश्चन ये वाला, है ना, तभी थोड़ा सा घूम रहे हो सारे के सारे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे प्यारे दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर है बी। दरअसल न्यूज़ में सीबीआई भी था तो मैंने सीबीआई को भी इंक्लूड कर लिया, और ईडी तो है ही एनफोर्समेंट डायरेक्टर, तो प्लीज याद रखिएगा एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट होम अफेयर्स के अंदर में नहीं आता, फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर में आता है, ठीक है। और इसकी कहानी याद रखना सीबीआई की। सीबीआई जो है दोस्तों कोई स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, ये एक रेजोल्यूशन से बनी थी, ये अपनी पावर किसी एक्ट से लेते हैं बस खाली, ठीक है। और एक इसके रिकमेंडेशन हुआ था, संथानम कमेटी थी 1964 के अंदर में, 1964 के अंदर में, तब इसका क्या हुआ, गठन किया गया था। उन्होंने करप्शन से रिलेटेड कि करप्शन को कैसे कम किया जाए, तो संथानम कमेटी प्लीज याद रखिएगा, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्लीज याद रखिएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी। तो याद रखिए CBI was set up in 1963 by किसके, resolution of ministry of home affairs, please याद रखिएगा, ठीक है। बाद में देखिए होम मिनिस्ट्री के अंडर में भी नहीं आता सीबीआई, आप ये कहीं कई सारे लोग ये टिक कर दो कि होम मिनिस्ट्री के अंडर में आता, नहीं, बाद में किसके अंडर में चला गया है, किसके, DOPT, department of personnel training, please याद रखिएगा उसके अंडर में चला गया है। तो एक कमेटी बनी थी क्या, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन से रिलेटेड, किसकी, संथानम कमेटी, उसके अंडर में। प्लीज याद रखिएगा स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, अपनी पावर कहां से लेता है, डीएसपीई एक्ट 1946 से रिलेटेड, प्लीज याद रखिएगा। और डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन का हमने देख लिया, ये क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर में, डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। अभी भी काफी सारे लोग डी आंसर दे रहे हैं, नन दे रहे हैं। भाई प्रेम कोड यूज हो जाना चाहिए दोस्त यार, पीआरटी लाइव कोड हो जाना चाहिए। बाकी मैं एक बार वीडियो शेयर कर दूंगा जिसको कोड कैसे लगाया जाता है वो भी आपको पता चल जाएगा, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। चलिए बस मैंने देख लिया प्रेम आपका मैसेज, अब आप लगातार उसका मत करिए मैसेज, और ये थोड़ा सा वो हो गया, ठीक है, ठीक है। चलिए इस वाले का आंसर दीजिए, संथानम कमेटी 1962 से 1964। चलिए अब इसका आंसर दीजिए, चलिए ये अब आंसर दीजिए, what is the IUCN status of monarch. तो चलिए अब आज इस वाले क्वेश्चन से आपका सीबीआई भी कंप्लीट हो गया ना, तो यानी कि दो टॉपिक कंप्लीट हो गए। IUCN status of monarch, critically endangered, endangered, vulnerable, none of the above, ठीक है, गंभीर रूप से लुप्त प्राय, लुप्त प्राय, सुभेद्य और इनमें से कोई नहीं। बताइए फटाफट से।
बताइए सभी के सभी, इंडेंजर्ड है कि क्या है? सभी के सभी बता दीजिए फटाफट। चलिए डी दे रहे हैं, बी दे रहे हैं आंसर, काफी सारे लोग बी दे रहे हैं, बी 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 बी। तो जी हाँ, इसका आंसर क्या है? बी इसका करेक्ट आंसर है, प्लीज याद रखिएगा। इंडेंजर्ड है माइग्रेटरी मोनार्क बटरफ्लाई, ठीक है, ये क्या है? इंडेंजर्ड घोषित किया गया किसके द्वारा? आईयूसीएन के द्वारा। ये अमेरिका, अमेरिका में ऑलमोस्ट मान के चलिए क्या नाम है 4000 किलोमीटर ईस्ट से वेस्ट अमेरिका क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं। इनकी सबसे बड़ी खास बात क्या है कि एक ही प्लांट के ऊपर में क्या करते हैं, ब्रीडिंग करते हैं, ब्रीड करते हैं। वो कौन सा प्लांट है? Milk weed. रिसेंटली इनकी क्या हो रही है, पॉपुलेशन बहुत ज्यादा क्या हो रही है, डिक्लाइन हो रही है। प्लीज इसके बारे में याद रखिएगा, ठीक है। माइग्रेटरी मोनार्क बटरफ्लाइज, ठीक है, क्या सी आईयूसीएन स्टेटस है इसका? इंडेंजर्ड आईयू स्टेशन है, ठीक है, क्लियर है, आईयूसीएन स्टेटस है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। Consider the following statement in respect of finance commission. The finance commission is a constitutional body. कल आपको पता होगा हिंदू न्यूज़पेपर के आर्टिकल के अंदर में जब क्या आया था, फिस्कल फेडरलिज्म की हमने बात करी थी, तो फिस्कल फेडरलिज्म के अंदर फाइनेंस कमीशन और प्लानिंग कमीशन दोनों से रिलेटेड क्या था, आर्टिकल था। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए सभी के सभी। चलिए मैं साइड हो गया हूं इसीलिए ये आंसर दे सको सभी, फटाफट से आंसर दो भाई। चलिए फटाफट आंसर दीजिए भाई, अब तो बहुत इजी क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। कल आपको पता होगा हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर में आर्टिकल था प्लानिंग कमीशन और फाइनेंस कमीशन से related. Under article 280 the constitution provides India is required to constitute a finance commission at interval of 5 year. और 2015 का मतलब जो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन था वो क्या था, एन के सिंह जी उसके क्या थे, चेयरमैन थे। बताइए फटाफट से बताइए। जी हाँ, सबने बहुत बढ़िया, सबने करेक्ट आंसर दिया, डी इसका करेक्ट आंसर है। फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन को प्रिपेयर करके चले जाना, इस बार क्वेश्चन आएगा उससे रिलेटेड, क्योंकि आपको पता होगा इस बार के मेंस के अंदर फोर्टीन फाइनेंस कमीशन पूछ लिया था। और फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशन क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट, 42% से क्या कर दिया है, 41% कर दिया है। फोर्टीन फाइनेंस कमीशन की क्या रिकमेंडेशन थी, 32% जो शेयर हुआ करता था उसको उन्होंने बढ़ाकर कहा था भैया 42% कर दो, और उन्होंने 42 से 41% कर दिया है। प्लानिंग कमीशन बहुत ज्यादा क्या है, न्यूज में है, इसलिए याद रखिएगा डी इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, पहली बात तो याद रखिएगा। दूसरी चीज, एक और चीज याद रखिएगा कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में ये चीज प्रोवाइडेड नहीं है कि इसके मेंबर्स कौन होंगे, उसकी क्वालिफिकेशन क्या होगी, ये भी चीज याद रखिएगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, डी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है, क्लियर। ये 42 से 41 क्यों क्या, क्योंकि जो जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख अब वो स्टेट की बजाय यूनियन टेरिटरी हो गए, तो उन्होंने कहा कि भैया 1% इनका क्या कर लेना चाहिए, काट लेना चाहिए, क्योंकि उनका पैसा किसकी तरफ से जाएगा, सेंटर की तरफ से जाएगा। क्लियर है, डी इसका करेक्ट आंसर है।
तो ये देख सकते हैं फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के बारे में। फाइनेंस कमीशन क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। और ये क्यों बनाई जाती है, जो सेंटर के पास है पैसा आ रहा है, मान के चलिए हंड्रेड रुपीज आ रहे हैं, तो वो हंड्रेड रुपीज कितना शेयर स्टेट्स के पास जाएगा पहले वो, फिर उसके बाद में विद इन स्टेट्स कैसे वो डिवाइड होगा, ये चीज कौन रिकमेंड करता है, फाइनेंस कमीशन करता है। तो उन्होंने पहले बत्तीस रुपया जाता था, फिर फोर्टीन फाइनेंस कमीशन ने कहा नहीं भैया बयालीस परसेंट यानी कि बयालीस रुपया कर दो, फिर उसके बाद में ये चीज क्या हुआ, अभी उसको इकतालीस परसेंट कर दिया गया फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के द्वारा। आर्टिकल दो सौ अस्सी के तहत में कॉन्स्टिट्यूशन के प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इसको बनाते हैं, प्लीज याद रखिएगा। और एन के सिंह साहब को प्लीज याद रखिएगा, बहुत ज्यादा क्या है न्यूज में। एन के सिंह साहब F R B M act उसके कारण भी न्यूज में रहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, consider the following statement regarding Gulf Cooperation Council. Gulf Cooperation Council was established by an agreement concluded in 1981, ठीक है। इसके अंदर country Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Yemen और यूएई है। और उसके बाद में क्या है, the secretariat is located in Riyadh, Saudi Arabia. कल आपको पता होगा गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल से रिलेटेड भी आर्टिकल था, जिसके अंदर में क्या है, आ, हमारे बाइडन साहब वहां पर गए थे बात करने के लिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हमारे बाइडन साहब वहां पर गए थे बातचीत करने के लिए और वो सारी चीजें हुई थी। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा, बता दो फटाफट से। देखिए बॉडी से रिलेटेड क्वेश्चन यहीं से आते हैं सारे के सारे, घुमा फिरा कर। गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल से क्वेश्चन पूछ लेंगे, ठीक है, कि उसके अंदर में कब बना था, कि अब क्वेश्चन पूछ लेंगे। थोड़े से डिफिकल्ट क्वेश्चन ही बनेंगे, एक क्वेश्चन और बनेगा अभी, डिफिकल्ट क्वेश्चन और बनाऊंगा। देखिए इससे पता चलता है कि थोड़ा सा चिंताजनक बात है, कई लोग बोथ आंसर दे रहे हैं, कई लोग सी आंसर दे रहे हैं, कई लोग ए आंसर दे रहे हैं, कई लोग डी आंसर दे रहे हैं। इसका करेक्ट आंसर क्या है, टू ओनली। कल मैंने आपको खुद बताया था कि यमन, इसको जरूर याद रखना, ये गल्फ का जीसीसी का हिस्सा नहीं है, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का हिस्सा यमन नहीं है, प्लीज याद रखिएगा। तो अगर मैं मैप पर दिखाने की कोशिश करूं तो ये देखिए मैप पर ये कहा जाता है, दरअसल यमन बहुत ज्यादा, यमन ये रहा, ये कोशिश बहुत ज्यादा कर रहा है कि इसको ज्वाइन किया जाए, बट क्या है, ये सभी के सभी कह रहे हैं कि भैया जो पर्शियन गल्फ है उसके साथ तुम्हारी क्या बॉर्डर नहीं लगती है, उसके साथ तुम्हारी बॉर्डर नहीं लगती, कुवैत की भी लगती है, सऊदी अरेबिया की लगती है, बहरीन की भी लगती है, कतर की भी लगती है, यूएई की भी लगती है, ओमान की भी लगती है। वो ये कहते हैं कि भैया आपकी बॉर्डर यहां पर नहीं लगती हमारे साथ में, इसलिए मतलब वैसे दो हज़ार पाँच पंद्रह के अंदर में बात चल रही थी, लेकिन वो नेगोशिएशन पूरा नहीं हो पाया, इसलिए वो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का हिस्सा नहीं है। तो इसका टू ओनली करेक्ट क्या हो जाएगा, यमन। प्लीज याद रखिएगा, यहां पर घुमाने के लिए देखिए क्या, यमन, इसको याद रखिएगा, ठीक है। और इसका हेड क्वार्टर कहां पर है, सेक्रेटेरिएट कहां पर है, रियाद, सऊदी अरेबिया के अंदर में, प्लीज याद रखिएगा। एग्जाम के लिए क्या हो जाता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जीसीसी कब स्टैब्लिश किया गया था, 1981 के अंदर में। कौन कौन कंट्री, छह कंट्री, प्लीज याद रखिएगा, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia and UAE, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है, रियाद के अंदर में सेक्रेटेरिएट और इसका political, economical, social, regional organisation है। चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। मैप पर भी दिखा दिया आप सभी को। अगला प्रश्न देखिए, Sittwe port located in which country? किस कंट्री के अंदर में सितवे पोर्ट लोकेटेड है मेरे प्यारे दोस्तों? सितवे पोर्ट किस कंट्री के अंदर में लोकेटेड है? Sittwe port located in which country? Which country, किस कंट्री के अंदर में सितवे पोर्ट लोकेटेड है? सितवे पोर्ट किस कंट्री के अंदर में लोकेटेड है? चलिए बताइए सब फटाफट से। हाँ यमन नहीं है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। बताइए इसका आंसर। अब अब सबके सब इस वाले पे भी आ जाइए, इस वाले पर भी आ जाओ सबके सब। सितवे पोर्ट, चलिए बांग्लादेश और सबके सब बी आंसर दे रहे हैं, बांग्लादेश, बहुत बढ़िया, बी आंसर, बहुत अच्छे, शाबाश। और नवनीत सभी के सभी कह रहे हैं, ठीक है ठीक है, चलिए दो आंसर, ठीक है, चलिए आगे आइए। बताओ भाई आंसर तो दो, कहाँ रह गए सबके सब, इतना लेट आ रहे हैं क्या मामला? अच्छा मेरे को लग रहा है कि आ, आ, आंसर आप सबके लेट आ रहे हैं, आंसर अब आप सबके आने शुरू हुए, बी आंसर दे। चलिए ठीक है, क्लियर नहीं दिख रहा भाई, क्लियर नहीं दिख रहा क्या आप सभी को? एक बार बताना मुझे, बता देना। मैं भाई कलर इसीलिए सारा का सारा करके आया हूँ। क्लियर, म्यांमार के अंदर में है सितवे पोर्ट, म्यांमार के अंदर में। आप सभी ने मल्टी मॉडल कालादन प्रोजेक्ट के बारे में सुना होगा। तो कालादन एक नदी है, प्लीज याद रखिएगा, कहां पर? म्यांमार के अंदर में। म्यांमार के अंदर में कालादन एक नदी है, प्लीज याद रखिएगा। तो भारत के हमारा एक प्रोजेक्ट है multi modal Kaladan project, please याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। वैसे तो बात यह है कि मतलब काफी समय से हम ये कोशिश कर रहे हैं कि इसको इंप्लीमेंट किया जाए, इसको डेवलप किया जाए, बट कर नहीं पाए अभी तक, प्लीज याद रखिएगा। तो ये देखिए इसका मैप मेरे ख्याल में अगर क्लियर है तो हाँ क्लियर है। तो यहाँ से देखिए हम यहाँ से शुरू करेंगे अपना वेस्ट बंगाल से, यहाँ से सी रूट से जाएंगे। मल्टी मॉडल क्यों बोला जाता है? सी रूट से गए, फिर यहाँ पर ये सितवे पोर्ट पे गए, फिर सितवे पोर्ट से हम यहाँ से क्या जाएंगे, आपके रिवर से, कालादन रिवर है, फिर रिवर के बाद में हम कहां पर जाएंगे, हाईवे वाले रूट पे जाएंगे, रेलवे, यानी कि मल्टी मॉडल है, multi modal Kaladan project, please याद रखिएगा। उसके अंदर में सितवे पोर्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सितवे पोर्ट पोर्ट कहां पर है? म्यांमार के अंडर में है, ठीक है ठीक है, प्लीज याद रखिएगा सितवे पोर्ट कहां पर, म्यांमार के अंदर में है। और इसको हम मल्टी मॉडल कालादन प्रोजेक्ट के तहत में क्या कर रहे हैं, डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। कालादन रिवर को याद रखिएगा कहां पर, म्यांमार। रखाइन स्टेट, रखाइन स्टेट याद करो, म्यांमार, क्या रोहिंग्याज, ठीक है, याद आ गया सारा कुछ, चलिए ठीक है। और अभी क्या हुआ है म्यांमार के अंदर में क्या हुआ है, कूप भी हुआ है पिछले साल, तख्ता पलट हो गया। तो तख्ता पलट होने के कारण में ये ऑलरेडी क्या हो जाता है, काफी सारे न्यूज में बन जाता है। चलिए ठग फटाफट से अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत शानदार प्रश्न है ये। Consider the following statement.
Afghanistan became the newest member of SAARC at 13th annual summit in 2015. The headquarter and secretariat of the association are at New Delhi, India. बताइए फटाफट से आंसर दीजिए सभी के सभी, इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। चलिए बताइए फटाफट। देखिए वो इतना इजी क्वेश्चन था, सितवे पोर्ट, सितवे पोर्ट बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन। दरअसल एक चीज समझने की कोशिश करिए कि हमारे, हम क्या कर रहे हैं, जैसे नॉर्थ ईस्ट वाला इलाका है हमारा, ऊपर त्रिपुरा हो गया, उधर की तरफ में नागालैंड हो गया, तो वहां पर अगर ये मल्टी मॉडल कार्बन प्रोजेक्ट होना शुरू हो जाएगा तो हम म्यांमार से उधर की तरफ में क्या कर सकते हैं, सप्लाई वगैरह सारी चीजें कर सकते हैं। और अगर हम उधर की तरफ सप्लाई वगैरह करने लग जाएंगे तो हमारा जो चिकन नेक कॉरिडोर है ना, जहां पर इतनी ज्यादा डिपेंडेंस रहती है, इतनी ज्यादा हैवी मशीनरी को हमें मूव करने की जरूरत पड़ती है, सारी चीजें, वो चीजें क्या हो जाएंगी, बंद हो जाएंगी। ठीक है, चलिए फटाफट से अब आंसर दीजिए। चलिए साक्षी कह रही है डी लग रहा है, बहुत अच्छे, और सबके सब ए आंसर दे रहे हैं, कई लोग सी आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया। वॉइस भाई, वॉइस तो आ रही है भले बिल्कुल क्लियर, मैंने अपना खुद चला रखा है। चलिए और सबके सब बताइए, चलिए बताइए, चलिए बताइए, इस प्रश्न का उत्तर दीजिए अब सबके सब। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? क्या 2015, अभी तो हमने पढ़ा भैया 2000 मतलब 16 के बाद में तो सार्क की मीटिंग ही नहीं हो रही, वो जो उरी अटैक हुआ उससे, तो 2015 में अफगानिस्तान ने ज्वाइन किया होगा क्या, क्वेश्चन मार्क। और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है सार्क का? अभी मैंने कल ही बहुत डिटेल में पढ़ाया था सार्क, सार्क से रिलेटेड इश्यूज, बताइए कहां पर है, सारी की सारी चीजें, सारी की सारी चीजें हमने करी थी। ठीक है, ठीक है, चलिए तो ये क्या है, नई दिल्ली में क्या? नहीं, काठमांडू नेपाल में। तो दोनों की दोनों स्टेटमेंट क्या है, गलत है, दोनों की दोनों स्टेटमेंट गलत है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। दोनों की दोनों स्टेटमेंट क्या है, गलत है, गलत है। ये बुक में नहीं मिलेंगे उर्मिला, ये बुक में नहीं मिलेंगे, बनाया जा रहा है क्वेश्चन, ये करंट अफेयर से बनाए जा रहे हैं क्वेश्चन ये, ठीक है। तो सार्क क्या है, प्लीज याद रखिएगा, 1985 में स्टैब्लिश किया गया, ठीक है, याद रखिएगा। तो पहले कौन थे, बाद में इसको ज्वाइन किया अफगानिस्तान ने, कब, 2005 के अंदर में। इसका हेडक्वार्टर और सेक्रेटेरिएट कहां पर है, काठमांडू नेपाल के अंदर में है, ठीक है। और इसके अंदर में कौन कौन सी कंट्री है, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, और बाद में कौन जुड़ा, अफगानिस्तान। प्लीज याद रखिएगा, क्वेश्चन ऐसे पूछे जाएंगे कि स्टार्टिंग से ही अफगानिस्तान इसका हिस्सा है, एक एक क्वेश्चन आएगा, क्योंकि सार्क जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। कल ही बहुत डिटेल में हमने इस रीजन के बारे में किया, बहुत डिटेल में, कि सार्क, सार्क को रिवाइव करना चाहिए, वरना रिवाइव नहीं करोगे तो इस रीजन के अंदर में कौन करेगा, चाइना अपना कंट्रोल करने की कोशिश करेगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोनों की दोनों स्टेटमेंट क्या थी, गलत थी दोस्तों, और बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, क्योंकि इंडिया के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला। अगला प्रश्न आपके लिए, अगला प्रश्न आपके लिए नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, कल क्या था, नेशनल टाइगर डे कल ही हमने पढ़ा, तो टाइगर से रिलेटेड प्रश्न आपके सामने। National tiger conservation authority is a statutory body under the ministry of environment and forest, climate change के अंडर में, पहली बात। दूसरा क्या है, it was constituted under enabling provision of wild life protection act 1972, यानी कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत में ये बना है। ठीक है, बताइए फटाफट। दरअसल क्या है, आप सभी के सभी समझिए, ठीक है, ठीक है, इस चीज को समझिए कि ये क्या है। कई बार क्या होता है, एक्ट, किस एक्ट से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन बनी है, ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए फटाफट से बताइए, तो इसका आंसर दीजिए फटाफट से। जी हाँ, एनटीसीए एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, कल ही हमने पढ़ा डिटेल में, और इसी के तहत बना है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा C. Both statements are correct, दोनों की दोनों स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है इसकी, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और मैं कल आपके लिए 11 बजे, कल जुलाई का पूरे के पूरे ऑलमोस्ट मान के चलिए 200 के आसपास में क्वेश्चन रहेंगे, जो क्वालिटी वाले क्वेश्चंस रहेंगे, कुछ क्वेश्चंस जो रिपीटेड रहेंगे उनको रिमूव भी किया जाएगा, बाकी क्वालिटी वाले क्वेश्चन 200 के आसपास रहेंगे। तो जुलाई के, क्योंकि देखिए क्वेश्चन ज़्यादातर कैसे बने हैं, आपने इस चीज़ को देखा कि हिंदू न्यूज़पेपर से ही बने हैं, पीआईबी से बने, इंडियन एक्सप्रेस से बने हैं, तो वो क्वेश्चन सारे के सारे हम क्या करेंगे, इंक्लूड करेंगे। कुछ क्वेश्चंस बहुत ईजी भी हो सकते हैं, कुछ क्वेश्चंस बहुत डिफिकल्ट भी हो सकते हैं, तो सारी चीज़ें हैं, ठीक है, सब कुछ। अब इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। ये क्वेश्चन हमने देख लिया कि एनटीसीए टाइगर से रिलेटेड सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन इस समय पर 1972 के एक्ट के तहत में क्या है, बनी थी। कब बनी थी? 2006 के अंदर में इसको अमेंड भी किया गया और 2005 में इसको स्टैब्लिश किया गया था, किसको, एनटीसीए को। प्लीज याद रखिएगा, ठीक है, प्लीज प्लीज याद रखिएगा। बी आंसर दे रहे हैं सबके सब, भैया सी आंसर होगा इसका, सी आंसर होगा सी। चलिए, वो मेरे को लग रहा है कि लेट मैसेजेस चल रहे हैं आजकल, लेट मैसेजेस चल रहे हैं आपके और हमारे, मैं जब पढ़ा चुके आगे निकल चुका हूं तब आपका मैसेज आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, consider the following statement regarding DPSP. DPSP के रिगार्डिंग ये देखिए फटाफट से, डीपीएसपी से रिलेटेड, डीपीएसपी से रिलेटेड वीडियो हमारी लाइव है, मतलब वीडियो में डिले नहीं है, लेकिन जो मैसेजेस यहां पर टेक्स्ट जो आ रहे हैं उसमें डिले है शायद, कोई बात नहीं, अपने को तो काम है पढ़ना। अब ये क्वेश्चन का आंसर दीजिए, concept of DPSP emerge from article 45 of the Irish constitution. Irish constitution से लिया हमने डीपीएसपी को। Part 4 of constitution of India. अब कल क्या था, DPSP, welfare state, fundamental right, उनके बीच में यूनिफॉर्म सिविल कोड बहुत ज्यादा न्यूज में चल रहा है। फिर उससे पहले क्या था, लिकर बैन, वो भी वो न्यूज में था, ये डीपीएसपी। तो इसलिए यहां से क्वेश्चन बनना बहुत ज्यादा लाजमी हो जाता है। तो part 4 of constitution of India जिसमें आर्टिकल 36 से लेकर 51 तक है, वो डीपीएसपी का जिक्र करते हैं। Constitution of India classified DPSP in 3 categories. बताइए फटाफट से आंसर बता दीजिए, बता दो भाई, इसका भी आंसर दे दो सबके सब, मजेदार आंसर दे दो, तड़कता भड़कता फटाकेदार आंसर दे दो सबके सब।
ठीक है, बता दो। तो DPSP, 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 SP, SP. चलिए तो इसको देखते हैं। जी हाँ, हमारे यहाँ पर फंडामेंटल राइट है, बिल्कुल सही बात है। कल ही मैंने आपको पढ़ाया था कि फंडामेंटल राइट क्या है, एनफोर्सेबल है, जस्टिशिएबल है, और क्या है, ये राइट्स मिले हैं जो सिटीजन को मिले हैं। ठीक है, ठीक है। डीपीएसपी क्या है, ये पार्ट फोर है, और वो ये डील करते हैं कि भाई साहब स्टेट को कैसा करना चाहिए, यानी सरकार को कैसा करना चाहिए, स्टेट को कैसा काम करना चाहिए, उसकी बात करते हैं। बिल्कुल सही बात है। तो इससे रिलेटेड है, बिल्कुल सही बात है। हमने डीपीएसपी का जो कॉन्सेप्ट लिया ये आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया, बिल्कुल सही बात है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया यानी कि पार्ट फोर आर्टिकल 36 से शुरू होता है, बिल्कुल सही बात है, 51 तक चलता है। 51 कैपिटल है, फंडामेंटल ड्यूटीज की बात करता है, बिल्कुल सही। लेकिन ये याद रखिएगा हमारे संविधान के अंदर में क्लासिफिकेशन नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों, क्लासिफिकेशन नहीं है, इस चीज को याद रखिएगा। हमारे संविधान के अंदर में डीपीएसपी का क्लासिफिकेशन नहीं है। क्लासिफिकेशन हमने डीपीएसपी को पढ़ा, उसकी लैंग्वेज को देखा, उसके ऑब्जेक्टिव को देखा, उसके बेसिस पर हमने कह दिया कि भाई साहब ये डीपीएसपी सोशलिस्ट लग रहा है, ये डीपीएसपी लिबरल लग रहा है, ये डीपीएसपी गांधीयन प्रिंसिपल पे लग रहे हैं, लेकिन हमारे संविधान के अंदर में डीपीएसपी को क्लासिफाई नहीं किया गया है। Please very important, this statement is wrong. Constitution ने हमारे डीपीएसपी को क्लासिफाई नहीं किया है, तो थर्ड स्टेटमेंट गलत होती, गलत गलत गलत, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा one and two only, one and two only, one and two only इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बताइए हो गया मजेदार, चलें आगे बढ़े। ठीक है, सी इसका करेक्ट, इसका क्या हो जाएगा वन ए ओनली, इसका करेक्ट आंसर है वन एंड टू ओनली इसका करेक्ट आंसर। ठीक है, आपके मैसेज अभी आ रहे हैं सी ए सी ए ऐसे कर करके, ठीक है, इतना लेट। तो ये देख लीजिए डीपीएसपी से रिलेटेड भाई साहब ये प्रोविजंस याद रख लीजिएगा। डीपीएसपी क्या है हमारे पार्ट फोर कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा। ठीक है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल क्या है, अफर्मेटिव डायरेक्शंस देते हैं किस चीज को, कि स्टेट्स भैया ये आपको एक काम कर रहा है। ठीक है, और फंडामेंटल राइट्स क्या है, ये नेगेटिव और प्रोहिबिशन है, ये बता। अच्छा, डीपीएसपी को हमेशा पॉजिटिव नेचर भी बोला जाता है, वो ये कहते हैं स्टेट को ये काम करना है, स्टेट को डायरेक्शन देते हैं। फंडामेंटल राइट्स क्या है, वो नेगेटिव नेचर में इसलिए कहा जाता है कि स्टेट्स को रिस्ट्रिक्ट करते हैं, state shall not do this, state can not do this, ऐसे कर करके। तो प्लीज याद रखिएगा। और हमारे यहाँ पे डीपीएसपी को एक और चीज है, not enforceable by, not justiciable by, ठीक है, एक और चीज याद रखिएगा। और ये क्या है, ये तीन हमने क्या क्या पढ़ा है, पढ़ के फिर हमने क्लासीफाई किया है पढ़ते समय पर, लेकिन हमारे संविधान के अंदर में डीपीएसपी कहीं पर भी क्लासिफाइड नहीं है। ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है, तो ये प्लीज याद रखिएगा। Socialist principle, Gandhi principle, liberal और इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल।
भैया पीडीएफ करण, अच्छा एक बात बताओ, किसकी पीडीएफ नहीं मिली दोस्त, किस सेशन की पीडीएफ नहीं मिली दोस्त ये बता दो। आपको सारी पीडीएफ देता हूं यार, ऐसे क्यों बातें करते हो कि पीडीएफ दे देना बस। हर सेशन की पीडीएफ दी जाती है, हर सेशन की आपको पीडीएफ आज तक मिली है, आप कह रहे हो कि पीडीएफ दे देना बस। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। ये आ गया आप 2019 का previous year question, previous year question आ गया। बहुत इजी क्वेश्चन था, बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन था, उस समय पर न्यूज में बना हुआ था काफी समय से, इसलिए था। ठीक है, इस आंसर को दीजिए आप सभी के सभी। Which article of Constitution of India safeguards one's right to marry the person of one's choice? मेरा जिससे मन है मैं उससे शादी करूं, मतलब वो राजी होनी चाहिए <laughs> ठीक है, लेकिन जिससे मेरा मन है उससे मैं शादी करूं उसकी रजामंदी के साथ में, किस आर्टिकल के अंदर में आएगा, है ना। वो वाले बोलते हैं ना कि जिसकी धुन पर मीरा नाची, मन एक सुंदर तारा है, है ना, कि झूम रही है सारी दुनिया आज हमारे गीतों पर। तो शादी के ब्याह से रिलेटेड ये आ गया। इसका करेक्ट आंसर है मेरे प्यारे दोस्तों 21, आर्टिकल 21 के अंदर में इसका जिक्र किया गया है। रिसेंटली पिछले दो साल के अंदर में सुप्रीम कोर्ट ने कई जजमेंट्स के अंदर में इसका क्या किया है, जिक्र किया है, कई जजमेंट के अंदर में इसका जिक्र किया है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, आर्टिकल 21। ठीक है, किसी से भी शादी करने का अधिकार, अपनी मर्जी से शादी करने का अधिकार इसके अंदर में है। ठीक है, तो याद रखिएगा द राइट टू मैरी किसका है, राइट टू लाइफ का हिस्सा है। राइट टू लाइफ किसके अंदर में आता है, आर्टिकल 21 के अंदर में आता है। ठीक है दोस्तों, राइट टू मैरी आपका यूनिवर्सल राइट भी है, जो हर किसी के क्या होता है, इररेस्पेक्टिव ऑफ जेंडर अवेलेबल होता है हर किसी के पास में। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, चले ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आपके 2021 के 2019 के अंदर में prelims में आ चुका है क्वेश्चन। और अभी रिसेंटली आपने वो जब बात होती है किस चीज की कि हमने उसको बैन कर दिया, किस चीज को हमने बैन कर दिया है, प्लास्टिक को बैन कर दिया है। और उसके अंदर में फिर बात आई थी क्या किस चीज की, कि एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, कि मतलब जितना आप प्रोड्यूस करो। अभी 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 आपने देखा होगा ना, वो बात हो रही थी कि सर्टिफिकेशन रेगुलेशन हमें जारी किया कि इतना परसेंट आपको क्या करना पड़ेगा, रिसाइकल करना पड़ेगा, तो उसी से रिलेटेड है। तो ये किसके अंदर में हमने क्या किया था, ये प्रोविजन लेकर आए थे एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि जो प्लास्टिक जो वेस्ट कोई प्रोड्यूस कर रहा है या फिर ई वेस्ट, ई वेस्ट को हम बात करेंगे, वैसे तो पॉल्यूशन की बात कर लें, लेकिन ये जो कंसर्न आया था ये किससे रिलेटेड आया था, ई वेस्ट से रिलेटेड आया था। और ये कहा था कि ई वेस्ट जो प्रोड्यूस कर रहे हैं ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, यानी कि प्रोड्यूसर की एक्सटेंडेड रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो किसके अंदर में बोला गया था, तो याद रखिएगा ई वेस्ट। देखिए मैंने ई वेस्ट से बात कर दी तो आपको पता चल जाना चाहिए, बायो की बात नहीं, प्लास्टिक की बात नहीं, फूड सेफ्टी की बात नहीं, किससे रिलेटेड है, e waste management and handling rules 2011 के तहत।
प्लीज याद रखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। कब का ये? 2019 का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, ठीक है। चलें, ठीक है, तो ये सारी की सारी चीजें हैं, तो ये देख लीजिए इसके बाद में, ठीक है, ठीक है, <clears throat> ठीक है। चलिए, तो मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि दोस्तों दरअसल एक चीज़ समझने की कोशिश करिए कि जो आ, कई बार क्या होता है कि टाइम स्लॉट नहीं हो पाता। कल संडे का दिन है, वैसे भी वैसे तो मेरा कल ऑफ रहता है, बट क्योंकि आप सभी के सभी काफ़ी टाइम से मांग कर रहे थे कि जुलाई का कंपाइलेशन ले आओ, तो और किसी टाइम पर हो नहीं पाता, तो इसीलिए मैंने ये प्लान किया कि जुलाई का जो कंपाइलेशन मुझे लाकर देना है आपको, वो कब के लिए लाकर देना, कल ही, यानी कि 30th July को ही मैं आपके लिए कंपाइलेशन लेकर आ जाऊंगा। तो क्विज का कंपाइलेशन रहेगा, ये क्या रहेगा, क्विज का कंपाइलेशन रहेगा, जुलाई महीने के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे। सुबह क्या रहेगा, 11 बजे सेशन रहेगा। दोस्तों दरअसल थोड़ा सा टाइम मैनेज कर लीजिएगा अब, क्योंकि प्रॉब्लम यह है, सबसे बड़ी समस्या क्या आ जाती है कि और भी स्लॉट अवेलेबल नहीं हो पाते, और वो स्लॉट अवेलेबल नहीं हो पाते तो फिर मैनेज करना पड़ता है। तो 11 बजे सेशन रहेगा, एक डेढ़ घंटे का, 2 घंटे का, जितना भी रहेगा, आप सभी के सभी क्या करिएगा उसके साथ में आप हमारे साथ कनेक्ट करिएगा, उसमें हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। चलें, तो 11 बजे मिलेंगे कल सुबह। मेरे ख्याल में सबके सब जितने भी लोग अभी आओ, एक, एक हज़ार लाइव कल थे जैसे सारे के सारे रहते हो, तो सबके सब मिलेंगे, ठीक है। चलें, बाकी एक बहुत शानदार ये अपॉर्चुनिटी है, 2 दिन के बाद में इसकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। रोज़ शाम को 6 बजे इसकी क्लास हुआ करेगी। 1 अगस्त से इसकी क्लास शुरू हो जाएगी दोस्तों। 18,999 रुपये में आपको ये पूरा का पूरा कोर्स मिल जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, 18,999 रुपये। तो आप इसको ज्वाइन करिए। क्या कोड यूज़ करना है, P R T live code use करना है, ठीक है। P R T live code use करके आप सभी को आना है, ठीक है। चलिए, ठीक है, ठीक है, चले, ठीक है, चले। तो इंस्टाग्राम, ट्विटर पर आप जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम पर prashant tiwari 45, हाँ prashant tiwari कह रहा हूँ, prashant tiwari पीडीएफ पे जुड़ सकते हैं। आर्टिकल 45 का वाला कमेंट अभी किसी का मैंने देखा, वो अभी मुझे नजर आ रहा है, लेट हो गया। आर्टिकल 45 आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहे हैं दोस्त, हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें नहीं कर रहे। जब पॉलिटी की लक्ष्मीकांत पढ़ेंगे तो वहां पर डायरेक्टली मेंशन है कि आर्टिकल 45 ऑफ आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन दोस्तों, ठीक है। चलिए, तो मिलते हैं फिर अगले सेशन के अंदर में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।